प्रदेश की पूर्व मंत्री इमर्ती देवी के जिस बंगले को खाली करने लोक निर्मान विभाग ने नोटिस दिया था, उसे चंद घंटों बाद ही निरस्त कर दिया गया, साथ ही नोटिस देने वाले अधिकारी को भी बोपाल लाइन अटाच कर दिया गया इमर्ती देवी का बंगला रूप सीं स्टेडियम के पास मानिक विलास कॉलिनी में है, मुखे अभ्यंता लोक निर्मान विभाग ने शनिवार को पूर्व मंत्री से बंगला खाली करने संबंद नोटिस जारी किया था, नोटिस जारी करे अभी 24 घंटे भी नहीं बीते थे कि मुखे अभ्यंता ओम हरी शर्मा का बोपाल तबादला कर दिया गया, जबकि उनके रिटायर्मेंट में कुछी महीने बाकी हैं, बहरालिस पूरे घटनाक्रम के बाद यह तो साफ है कि इमर्ती देवी को भले ही उप्चुनाव में हार का सामना करना पड़ा हो, लेकिन अब अभी इमर्ती सरकारी महकमे पर भारी नजर आ रही है, ब्यूरो रिपोर्ट वंदे भारत न्यूस